हाई कोट सुनभाई गेट्स जल्द नियाए लखनो धन्ना प्रदर्शन यारी उन्हेत्र सच्छेवर्दी का अर्शार सो तेरे 156 का फैसला कवोगा इस वीडियों में बात करेंगे हैं महराम सर आप लोगों का स्वागत करता है यूट्यूब चैनल गैट गोल अनलाइन है अ सब्सक्राइब आप सभी लोगों को सब्सक्राइब लगाता है और उसी क्रम में अप्लिकेशन फाइल कर दी गई है लगवक तीन के आसपास में देट लगने के पूरे चांसे बन गए वहीं पर बात करेंगे लखनों में लगाता धना प्रदर्शन जारी है तीन सो पत्चीस दिन से एब होने वाले हैं और जिसमें के अभी तक उनको न्याय नहीं मिला है उनका इस पर्ष डूप से कहना है कि दो साल से मानसिक प्रतार्णा जहिल रहा है अब्यार्थी और सरकार उनको जलक से जल्द नहीं आए देए अधना प्रदर्शन अभी तक जारी है तो आज अब्यात्रियों ने आयोग टीम की तरफ से और एटीसी टीम की तरफ से यहां पर अप्लिकेशन लिस्टिंग अप्लिकेशन फाइल कर दी गई है यहां पर देख सकते हैं आप लोग इस्टेड आफ यूपी तो एडिशनल चीफ सेकेटरी के लिए और यह स सब्सक्राइब कर देखने को मिलेगी और कब देखने को मिलेगी और कुछ अब्यादियों कहना है कि सीनियर वकील आते हैं तो यहां पर बहुत कुछ संबाव हो चकता है और सर्चों की नुक्ति को लेकर क्योंकि सरकार्वी पक्ष में लेकिन फिलाल सुनबाई ना होने की वज़ह से कहीना कहीं देरी हो रही है अब देखना वहीं पर भासकर यादव जी का मानना है कि यह ऐसा कुछ नहीं होने वाला जब तक कि यार्चियों कोई समाधा नहीं होता है और 1346 पर कोई वर्ण नहीं आयाता है अब देखना यह कब तक यह लिस्टिंग हो पाती है देट कभी मिलती है और देट मिलने के बाद में कब तक नहीं मिल पाता है कोई छोटी वड़ी ख़वर रहे हैं सबसे पहले सबसे सठी जानकारी देते रह झाल